हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है। फ्रेंड्स, आज हम जीवाणुओं द्वारा होने वाले जितने भी प्रमुख रोग हैं उसको हम ट्रिक के माध्यम से याद करेंगे। फ्रेंड्स, आज तक आप जीवाणुओं द्वारा होने वाले जितने भी रोग हैं याद करते हैं, लेकिन कुछ समय के बाद आपके दिमाग से उतर जाता है। लेकिन फ्रेंड्स, आज के बाद आप इस ट्रिक को देखते हैं तो आप कभी भी जीवाणु द्वारा होने वाले रोग कभी नहीं भूलेंगे। तो चलिए फ्रेंड्स स्टार्ट करते हैं। तो फ्रेंड्स, ये ट्रिक आपके सामने है कि टीकू सीडी में बनी है पटाखा। फ्रेंड्स, बस एक लाइन याद करना है कि जो टीकू है सीडी में बनी है पटाखा, ठीक है। यहाँ टी का अर्थ होता है टिटनेस, टिटनेस को ही हम धनुषटम्ब भी कहते हैं। और टीबी, टीबी को हम क्षय रोग या तपेदिक रोग कहते हैं। तो फ्रेंड्स, टी से आप टिटनेस याद रखिएगा, उसके साथ में आप टीबी याद रखिएगा। ये जो दोनों रोग है जीवाणु द्वारा होने वाले रोग है। यहाँ कु का अर्थ देखते हैं फ्रेंड्स, कु का अर्थ होता है कुष्ठ रोग। कुष्ठ रोग को ही हम कोढ़ रोग भी कहते हैं, ये भी आपके पेपर में आता रहता है। यहाँ से सी का अर्थ होता है सिफिलिस, जिसे हम फिरंग रोग भी कहते हैं। कभी-कभी पेपर में आप सिफिलिस ना दे के आपको फिरंग रोग देगा तो आप समझ लीजिएगा वो किससे होने वाला रोग है, जीवाणुओं द्वारा होने वाला रोग है। यहाँ पर चलते हैं, देखते हैं डी। डी का अर्थ होता है डिप्थीरिया, यानी कि आप ये जो डिप्थीरिया ये भी आपका जीवाणु द्वारा होने वाला रोग है। में से मेनिनजाइटिस रोग, ये सब जितने भी हैं फ्रेंड्स आपके पेपर में बहुत ज़्यादा पूछता रहता है, इसको आप याद रखिएगा। फ्रेंड्स यहाँ पे देखिए ब देख लीजिए, ब से होता है बोट्यूलिज्म, जिसे भोजन विषाक्तता रोग, भोजन विषाक्तता रोग कहते हैं। फिर यहाँ पे नी है, नी का अर्थ होता है निमोनिया, है से अर्थ होता है हैजा, प से होता है प्लेग, टा से होता है टाइफाइड। टाइफाइड को ही हम मोतीझरा या मियादी बुखार रोग कहते हैं। तो फ्रेंड्स इस ट्रिक को आप लिखिए और इसे एक दो बार याद करिए, जिससे आपको ये कभी रोग आपके दिमाग से उतरे ना। और इससे फ्रेंड्स आपके एग्जाम में बता दें बहुत ज़्यादा क्वेश्चन पूछता रहता है। तो फ्रेंड्स ये ट्रिक आपको पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें और चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें।